हर घर तिरंगा अभियान के लिए विधायक विनोद अग्रवाल ने दो महीने की तनख्वाह की शहीदों के नाम गोंदिया पंचायत समिति में विधायक विनोद अग्रवाल की अध्यक्षता में बैठक का आयोजन किया गया था। जिसमें इस वर्ष देश को मिली स्वतंत्रता को 75 वर्ष पूर्ण होने जा रहे हैं। इस वर्ष पर पूरे देश में केंद्र सरकार द्वारा हर घर तिरंगा अभियान चलाया जा रहा है। इसको लेकर नागरिकों में जागरूकता और बाढ़ परिस्थिति को लेकर विधायक विनोद अग्रवाल ने पंचायत समिति में आढ़ावा बैठक का आयोजन किया था। इस बैठक में आज़ादी के अमृत महोत्सव के लिए हर घर तिरंगा, साथ ही शहीद स्मारक की रंग रंगोटी, साथ ही जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई लड़ी और उनके परिवार के लोगों का सम्मान किया जाए, ऐसा निर्णय लिया गया। साथ ही इस निमित्त निबंध स्पर्धा, वक्तव्य स्पर्धा सभी स्कूलों में और तेरह, चौदह, पंद्रह को हर घर में झंडा वंदन किया जाएगा। इसके साथ ही जहां पर बड़े कार्यक्रमों का आयोजन किया गया है, वहां देशभक्ति गीत भाषण में विद्यार्थियों को मौका दिया जाए, ऐसे सुझाव विधायक विनोद अग्रवाल ने दिए। भारी वर्षा से हुए नुकसान की हर गांव की चौकसी करे। विधायक विनोद अग्रवाल पंचायत समिति की इस आयोजित बैठक में तहसीलदार खंडारे ने कहा कि 25 हेक्टेयर फसल के पंचनामे हुए, जिसमें तीन सौ इक्यासी किसानों के पंचनामे आए हुए हैं और अन्य बरसात की वजह से गिरे हुए घर, नुकसान हुए फसल के पंचनामे कर हर गांव में टीम के साथ जाकर पंचनामे करें और क्षेत्र के जनप्रतिनिधि से मिलकर किसानों की समस्या से अवगत होकर उनका निराकरण करें। ऐसा सुझाव विधायक विनोद अग्रवाल ने तहसीलदार गोंदिया तालुका कृषि अधिकारी गोंदिया खंड विकास अधिकारी गोंदिया इन्हें निर्देश दिए। गोंदिया से BCN news के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।